का होने वाला है मैच नंबर 16। इसके पहले जो 15 मैचेज हुए हैं सभी में हमने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया है। आज मॉर्निंग में एक मैच है, वो भी हम क्लीन स्वीप ऑलरेडी कर चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रायंगुलर सीरीज चल रही है नामीबिया, नीदरलैंड और नेपाल के बीच में। कल भी हमने क्लीन स्वीप किया था। अभी एक मैच चल रहा है जिस समय मैं वीडियो बना रहा हूँ, सुबह के साढ़े बारह बज रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हो हमारी टीम, हमारी टीम में हमारे कैप्टन 63 रन पे चल रहे हैं और जो हमारे वाइस कैप्टन हैं इन्होंने ऑलरेडी सेंचुरी बना चुकी है, 109 रन ये बना चुके हैं। यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, तो इसमें ऑलरेडी हम क्लीन स्वीप कर चुके हैं। मैं आपको दिखाता हूँ अंदर ओपोनेंट और उनके पॉइंट्स। यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा पॉइंट का अंतर है और हमारे पास सेकंड इनिंग के ज़्यादा प्लेयर हैं, तो इसलिए हमको अब मैच देखने की ज़रूरत नहीं है। इनसे तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, इनसे थोड़ा कम डिफरेंस है, लेकिन फिर भी 50 से ज़्यादा पॉइंट का डिफरेंस है, तो ऑलरेडी क्लीन स्वीप है। इसी सीरीज का कल भी एक मैच था नेपाल वाला, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ भी हमने आसानी से क्लीन स्वीप किया था। केवल हम डोमेस्टिक टी ट्वेंटी जो फिक्स्ड होती है उसी में विन नहीं करते हैं, इंटरनेशनल में भी हम विन करते हैं। यहाँ पे देख सकते हो हमारी टीम, कैप्टन, वाइस कैप्टन और बाकी टीम का कॉम्बिनेशन, आसानी से हमने यहाँ भी अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया। अगर मैं बात करूँ, कल फिर से हमने क्लीन स्वीप किया। यहाँ पे आप हमारी टीम देख सकते हो, ये हमारा कॉम्बिनेशन था, ये हमने एक ही कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे क्योंकि उसके पहले जो विमेन वाला मैच था उसमें हमने ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया था, 75,000। एक ही समय पे दोनों मैच होते हैं तो एक मैच में हम थोड़ा ज़्यादा करते हैं, एक में कम करते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा पैसा अपने को कमाने की वो नहीं है कि एक दिन में हम 15 लाख, 20 लाख, 40 लाख करें। ये सब जुआ खेलने वाले लोग करते हैं जिनके पास और कोई काम नहीं होता है। मैं पेशे से चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, तो अगर 40-50 हज़ार रुपये का भी प्रॉफिट हो जा रहा है, that is more than sufficient. यहाँ पे देख सकते हो टीम का कॉम्बिनेशन विमेंस वाले में कुछ हमारे अपोनेंट थे जिनसे पॉइंट का डिफरेंस आप यहाँ पे देख सकते हो। इसमें हमने 3 लीग ज्वाइन की, तीनों हमने वन साइडेड विन किया। यहाँ पे फिर से आपको कराची में ही मैच होते हुए दिखेगा। कल आपने देखा कि 160 के आसपास रन बना था, वो चेस हो गया और सेकंड इनिंग में ड्यू फैक्टर रहता है, ओस पड़ती है, तो सेकंड इनिंग में बैटिंग करना ज़्यादा आसान है। दोनों टीम के अभी तक के सफ़र की बात करें तो कराची की टीम ने 4 मैच खेला है, 2 जीता है, 2 हारा है। कल हार के आ रही है कराची की टीम। वहीं क्वेटा की बात करूं, इन्होंने भी 4 मैच खेला है, लेकिन इन्होंने 3 जीता है और 1 हारा है। इस वेन्यू पे एकमात्र मैच हुआ है जो कि कल की डेट में मैच नंबर 15 था। कराची ने 165 बनाया, इस्लामाबाद ने 7 विकेट से मैच को जीत लिया। यहाँ पे पेसर्स को 3 विकेट और स्पिनर को 4 विकेट मिले, क्योंकि विकेट ज़्यादा गिरे नहीं थे, टोटल 8 विकेट गिरे थे, इसमें रन आउट्स वगैरह भी है। तो इस तरीके की चीज़ें, अगर आपको पूरा स्टैट्स देखना है तो इंटरनेशनल में 10 मैच हुए हैं, बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम का ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड है, बट यहाँ पे चूँकि ड्यू फैक्टर है तो बैटिंग सेकंड करने वाली टीम के ही ज़्यादा जीतने के चांसेज हैं। 188 का एवरेज स्कोर है, 221 यहाँ पे इंग्लैंड का हाईएस्ट है, यानी रन बहुत अच्छे खासे बनते हैं। और देख सकते हो 10 में से 6 बार 190 प्लस बना है, 3 बार 150 से एक सौ उनहत्तर बना है, जो कि कल आपको देखने को मिला।
डोमेस्टिक की बात करें अंठावन हुए, यहाँ पे बैटिंग सेकंड का अच्छा रिकॉर्ड है, तो आपको समझ में आ गया होगा टीम टॉस जीत करके फील्डिंग करेगी। 174 का एवरेज है और यहाँ भी 19 बार 190 प्लस गया है, लेकिन 12 बार 150 के नीचे भी गया है, 13 बार 150 से एक सौ उनहत्तर है और 170 से एक सौ नवासी के बीच में 14 बार, यानी हर एक पैटर्न में यहाँ पे आपको रन देखने को मिले हैं। हाईएस्ट 238 है, लोएस्ट 101 है, यानी कल कम रन बना लेकिन आज ज़्यादा रन भी बन सकता है। बैटिंग पिच है। इसके पहले के सीजन के आप मैचेस देख सकते हो जहां यहाँ पे 220 बन चुका है, हाईएस्ट दिख रहा है। बाकी यहाँ पे ठीक ठाक स्कोर बना है। पेसर्स को ही ज़्यादा विकेट्स मिलते हैं, स्पिनर्स को अगर मिलते भी हैं तो सेकंड इनिंग में ज़्यादा विकेट्स मिलते हैं, यहाँ पे देख सकते हो। बट यहाँ पे चूँकि ड्यू फैक्टर है तो स्पिनर के लिए बॉल को ग्रिप करना मुश्किल होगा, तो स्पिनर को सेकंड इनिंग में भी विकेट मिलना ज़्यादा मुश्किल ही है। स्लो पिच लग रही थी कल की, बहुत ज़्यादा बैटिंग के लिए नहीं लग रही थी, लेकिन फिर भी बैटिंग अच्छी होती है यहाँ पे। शान मसूद का इस वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, कल भी शुरुआत अच्छी की थी लेकिन फिर आउट हो गए थे। क्वेटा के अगेंस्ट अच्छा रिकॉर्ड है शान मसूद का, शोएब मलिक का अच्छा रिकॉर्ड है रिसेंट फॉर्म, कल लेकिन जल्दी आउट हो गए थे, रन आउट हो गए थे और चार ओवर लेकिन बॉलिंग कराई थी, तो लेफ्ट हैंडर रहेंगे तो चार ओवर ये फिर से करा सकते हैं। अबरार अहमद अच्छी फॉर्म में, सोहेल खान को अभी तक मौका नहीं मिला है बट इनकी फॉर्म भी अच्छी है। हसरंगा की रिसेंट फॉर्म अच्छी है, खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके बाद यहाँ पे पोलार्ड को हसरंगा ने तीन बार आउट किया उन्नीस बॉल में। बाकी यहाँ पे प्लेयर्स बैटल और भी है, वो देख लेना, कुछ खास मेरे को नहीं लग रहा है। हेड टू हेड मैच जो दोनों टीम के बीच में हुआ है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक सौ चौंसठ बना, क्वेटा ने इसको चेस कर लिया। यहाँ पे सामसी का नाम आया, सरफराज अहमद का नाम आया। एक सौ अड़सठ बना, क्वेटा ने बनाया, कराची इसको चेस नहीं कर पाई। यहाँ भी मोहम्मद हसनैन का यहाँ पे नाम आया, शोएब मलिक का आया, इरफान खान का अच्छा आया एंड जेम्स विंस का। एक सौ छियासठ बना, कराची इसको चेस नहीं कर पाई। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या हुआ। इसमें जैसन रॉय ने अच्छा किया, जेम्स विंस ने अच्छा किया, आमिर हमजा ने एक विकेट लिए। एक सौ तेरह कराची ने बनाया और क्वेटा की टीम इसको चेस कर ली। बाकी यहाँ पे हसनैन, नवाज वगैरह कुछ खास प्लेयर का नाम नहीं दिख रहा है हेड टू हेड में। अब यहाँ चलते हैं। टिम सेफर्ट अच्छे प्लेयर हैं लेकिन रिसेंट फॉर्म उनकी उतनी अच्छी है नहीं। ओपनिंग करने आते हैं, इस पिच पे अच्छा कर सकते हैं, कल इसी पिच पे खेला, जल्दी आउट हो गए थे। शान मसूद का इस वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है। प्लूई अच्छा कर रहे थे, एक ओवर बॉलिंग दिया गया था, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है बट बॉलिंग नहीं मिलती है इनको जनरली। शोएब मलिक आपके लिए मस्ट पिक है, सी वी सी की फिर से चॉइस रहेंगे। पोलार्ड बहुत तगड़ी फॉर्म में है, लास्ट के आप यहाँ से लेकर के पाँच मैच देख सकते हो। नवाज को चार ओवर बॉलिंग मिली थी, बहुत अच्छी बॉलिंग कराई थी इन्होंने, बैटिंग से कुछ खास कर नहीं पा रहे। इरफान खान ने नॉट आउट अच्छी बैटिंग की थी बट इनको नहीं लेना है स्मॉल लीग में। मोहम्मद आमिर खान को नहीं लेना है। हसन अली मस्ट पिक है, मीर हमजा मस्ट पिक है, लास्ट मैच में एक्सपेंसिव रहे थे। अगर इनकी टीम की पहले बॉलिंग आती है तो फिर इनके बॉलर्स इंपॉर्टेंट ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि सेकंड इनिंग में ओस रहेगी और बॉलर को विकेट मिलना मुश्किल रहेगा। तबरेज़ शम्सी भी पहले इनिंग में इंपॉर्टेंट रहेंगे बट स्पिनर को कम लो तो ज़्यादा बेटर है, बट विकेट टेकिंग बॉलर है, ये भी याद रखना। बेंच पे कुछ प्लेयर हैं, उनका रिकॉर्ड आपके सामने है।
क्वेटा की बात करें, साउद शकील इस मैच में खेलेंगे और सेकंड इनिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो इनको आप ले सकते हो, लेना है आपको सेकंड इनिंग में। फर्स्ट इनिंग में भी इंपॉर्टेंट रहेंगे बिकॉज ये बैटिंग पिच है, तो टॉप ऑर्डर के सारे बैट्समैन लेना है। जेसन रॉय इंपॉर्टेंट है, ये भी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं जब भी मौका मिल रहा है। रेले रसो इस पिच पे इंपॉर्टेंट है, इनको नहीं लेना है। रदरफोर्ड को प्रमोट किया जा सकता है बट काफ़ी नीचे बैटिंग आती है। अकील हुसैन चाहे पहले इनिंग हो चाहे सेकंड इनिंग हो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। मोहम्मद वसीम जूनियर लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था लेकिन अदरवाइज विकेट टेकिंग बॉलर है। मोहम्मद आमिर इंपॉर्टेंट है, अबरार बहुत अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं। और उस्मान तारिक एक मिस्ट्री स्पिनर है, उसके पहले का रिकॉर्ड देख सकते हो कितने सारे विकेट्स लेकर के आ रहे हैं। लास्ट मैच में पहला इन्होंने डेब्यू किया psl का और बॉलिंग बहुत अच्छी कराई थी, विकेट भले ही नहीं मिला था। बेंच पे कुछ प्लेयर है, उनका रिकॉर्ड आपके सामने है। चूँकि बैटिंग पिच है इसलिए मैंने ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन लिए हैं। टिम सेफर्ट इंपॉर्टेंट है, सरफराज नीचे बैटिंग करने आते हैं और कोई अच्छा ऑप्शन है नहीं यहाँ पे। जेसन रॉय आपके लिए इंपॉर्टेंट है एंड इसके अलावा शान मसूद हैं, पोलार्ड है, रसों है और प्लूई हैं। ये पांच बैट्समैन मैंने लिए हैं, यहाँ पे आप इनको ले सकते हो। इन्होंने दो अच्छी इनिंग खेली है, वन डाउन बैटिंग करने आ रहे हैं, अच्छा कर सकते हैं और कोई यहाँ पे अच्छा ऑप्शन नहीं है। जेम्स विंस अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। साउद शकील और शोएब मलिक को मैंने लिया है यहाँ पे। यहाँ पे मोहम्मद नवाज अच्छा कर सकते हैं, रदरफोर्ड पहले बैटिंग में अच्छा कर सकते हैं। यहाँ पे मोहम्मद आमिर, हसन अली और मोहम्मद वसीम जूनियर को मैंने लिया है। स्पिनर्स को मैंने यहाँ पे इग्नोर किया है, स्पिनर्स को उतनी मदद है नहीं, but Shamsi wicket taking bowler है। अबरार अहमद ने इस सीरीज में अच्छा किया है। अकील हुसैन किसी भी इनिंग में अच्छा कर सकते हैं किसी भी पिच पे। मीर हमजा लास्ट मैच में एक्सपेंसिव थे इस वेन्यू पे, इसलिए मैंने नहीं लिया है। और यू तारिक के बारे में मैंने बताया, मिस्ट्री स्पिनर है, अच्छा कभी भी कर सकते हैं। फिलहाल के लिए ये टीम बनके तैयार हुई। आप किसी बैट्समैन को हटा करके जिनको आपको नहीं लेना हो आप एक्स्ट्रा बॉलर ले सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए, शोएब मलिक सबसे बेस्ट ऑप्शन है क्योंकि सामने वाले टीम में कुछ लेफ्ट हैंडर्स हैं, साउद शकील है, रिले रसो है, तो फिर से चांस है कि ये चार ओवर बॉलिंग करा सकते हैं। वाइस कैप्टन की बात करें तो अपनी इच्छा से बना लेना, बहुत सारे ऑप्शन हैं यहाँ पे। पोलार्ड बहुत अच्छी फॉर्म में है, रॉय अच्छा कर सकते हैं सेकंड इनिंग में, तो इस तरीके के ऑप्शन है। पेड मेंबरशिप की बात की जाए, हमारे एकमात्र व्हाट्सएप नंबर है nine one four zero two double three four seven four. हमारे पास दो पैकेज अवेलेबल मॉर्निंग में था, अभी जिस समय वीडियो बना रहा हूँ सारे स्पॉट फुल हो चुके हैं, तो जब भी स्पॉट अनाउंस होगा तो इसी नंबर पे आपको मेंबरशिप मिलेगी। psl की मेंबरशिप आप ले सकते हो और इसके अलावा विमेंस प्रीमियर लीग की मेंबरशिप आप ले सकते हो। दोनों में हमने अभी तक हंड्रेड परसेंट विनिंग का रिकॉर्ड कायम रखा है, जो कि आगे भी हम रखेंगे। हमारा चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट दोस्त अंकुर साइनिंग आउट, बाय बाय।